स्पोर्स की समी अपडेट्स चानने के लिए स्पोर्स स्ट्रीट को सब्सक्राइब करें और साथ ही किसे भी नुटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइकन को दबाना मत भूलें IPL के 48 में मुकाबले में हैजबाद ने पंचाब को 213 रनों को भाई भरकम लक्ष दिया जिसे चेस करने में पंचाब असफल रही और 43 रनों से हार गई लेकिन इस मैच में कुछ ऐसे वाकिय देखने को मिले जिने देखकर वहाँ की ओडियन्स और कमेंटेटर की हसी छूट गई असल में हुआ कुछ यू कि कीन विलियमसन ने शौट लगाया जिसे रोकने की कोशिश करते हुए क्रिस गेल ने पैरो का इस्तमाल किया लेकिन बॉल रुकने की बजाए पैर से लगकर आगे बाउंडी पार कर गई और विलियमसन को चाट रन मिल गए क्रिस गेल को देखकर ऐसा लगा कि मानों वो क्रिकेट नहीं बलकि फुटबॉल खेल रहे हैं वहीं दूसरी तरफ लगान फिल्म की याद आ गई निकोलस पूरन ने बल्ला उठा कर मारा तो बॉल हवा में उरती हुई भुवनेश्वर कुमार के हाथ में जा गिरी पर भुवनेश्वर कुमार ने कैट तो लिया लेकिन बाउंडी पार जाकर और इस गेल पर पूरें की खाते में दर्ज हो गए छेरन